नमस्कार भाइयों, मैं Pradeep farmer of India YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं चिया की औषधीय खेती के बारे में। तो शुरू करने से पहले आप सभी मित्रों से अनुरोध है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को subscribe कर लें जिन लोगों ने subscribe नहीं किया हुआ है, और साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लें, दबा लें, ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए किसान भाइयों, शुरू करते हैं। तो एक चिया का परिचय से हम शुरुआत करते हैं। चिया को जो है मैक्स मैक्सिकन चिया था सलवा के नाम से भी जाना जाता है। और चिया जो लेमिएसी यानी पुदीना परिवार का एक वर्षीय पौधा है। खाद के रूप में चिया का उपयोग किया जाता है और इस इसका इस चिया के बीज से तेल भी निकाला जाता है। और इसकी अगर खेती देखी जाए तो मैक्सिको, बोलिविया, अर्जेंटीना, इक्वाडोर और ग्वाटेमाला में प्रचलित है इसकी खेती। और हमारे भारत में कर्नाटक, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश और राजस्थान के कुछ हिस्सों में चिया की खेती प्रारंभ हो चुकी है और अच्छे स्केल पे की जाती है। इसका जो पौधा रहता है, जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, ये यौवन अवस्था का पौधा है, जिसमें आप जैसे कि देख रहे हैं कि ये इसमें बैंगनी रंग का फूल आ रहा है। और इसका पौधा जो रहता है सत्तर से सौ सेंटीमीटर की ऊंचाई तक बढ़ता है। और हर पौधे में बैंगनी और सफ़ेद रंग के फूल लगते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें। और इसके जो बीज रहते हैं वो ज़ीरो पॉइंट आठ से एक एम एम तक मोटे और काले व सफ़ेद रंग के होते हैं। और काले बीजों की अपेक्षा सफ़ेद बीज में तेल की मात्रा अधिक पाई जाती है। किसान भाई, बात करते हैं इसकी इसकी औषधियों गुण के बारे में। तो इसमें जो है चिया के बीज में प्रोटीन, वसा, खनिज लवण और विटामिन प्रचुर मात्रा में विद्यमान होते हैं, जिसके कारण इसके सेवन से मांसपेशियां, मस्तिष्क कोशिकाएं और तंत्रिका तंत्र मजबूत रहता है। चिया के बीजों में एंटीऑक्सीडेंट्स पर्याप्त मात्रा में होते हैं, जो शरीर से फ्री रेडिकल्स को बाहर निकलने में मदद करता है और जिससे हृदय रोग और कैंसर जैसे रोगों से बचा जा सकता है। और इसमें चिया के बीजों में omega three, omega six fatty acid पाया जाता है, जो हृदय रोग और कोलेस्ट्रॉल की समस्याओं को दूर करने में मददगार होता है। तो इसी तरह से और भी इसमें चिया के बहुत ही औषधीय गुण हैं। अब इसकी खेती के बारे में बात करें तो इसमें जो ज़मीन की हमें आवश्यकता पड़ती है किसान भाइयों, वो हालांकि ये चिया की खेती है सभी प्रकार की उपजाऊ और कम जो उपजाऊ ज़मीन है, कम उर्वरक जो भूमि है, उसमें भी सफलतापूर्वक की जा सकती है। जलवायु की बात करें तो ये जो फसल है इसकी जो है पौधों की बेहतर बढ़वार और अधिक उपज के लिए चिया की फसल की जो बुआई हम करते हैं वर्षा ऋतु यानी कि खरीफ में जून जुलाई के पश्चात कर सकते हैं और शरद ऋतु में रबी के रूप रबी की फसल के रूप में अक्टूबर और नवंबर में करना ठीक रहता है। और इसकी जो खेती है वो नर्सरी के द्वारा भी कर सकते हैं हम। पहले नर्सरी को तैयार कर के खेत में उसको हम लगा सकते हैं या फिर सीधे छिड़काव विधि से भी हम इसकी खेती कर सकते हैं। और इसके लिए जो है अगर हम उसके खेत, मुख्य खेत की जो तैयारी करनी है और उसको पौधारोपण करेंगे तो किस तरह से करते हैं, तो इसमें क्या क्या कौन कौन सी खाद हम, हमें आवश्यकता पड़ेगी, क्या डाल सकते हैं। तो पहले तो पौधरोपण हेतु खेत को जो है भली भांति साफ़ सफाई करके करने के बाद जुताई कर भुरभुरा और समतल कर लेना चाहिए। और खेत की अंतिम जुताई के समय जो है इसमें केचुए की खाद या वर्मी कंपोस्ट हम डाल सकते हैं, जिससे पौधे के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है भी। और इसके अलावा फिर नीम की खली हम इसमें डालना चाहिए या डाल सकते हैं, जिसमें ज़मीन में जितने भी उपस्थित कीटा कीटाणु होते हैं वो मर जाते हैं। और जिप्सम पाउडर का इस्तेमाल करते हैं, जिससे ज़मीन को भुरभुरा बनाए रखने में ये मदद करता है। और इसके अलावा ट्राइकोडर्मा फफूंदनाशक पाउडर का भी इस्तेमाल करते हैं, जो ज़मीन में उपस्थित हानिकारक फफूंद को मारने में उपयोगी होता है। और ये सब खाद और उर्वरक एक साथ खेत में फैलाकर मिट्टी में अच्छी प्रकार मिला देना चाहिए। और अब खेत में तीस सेंटीमीटर की दूरी पर कतार बनाकर पौध से पौध पाँच सेंटीमीटर का फासला रखते हुए पौध रोपना चाहिए। और शीत मतलब सर्दी में रबी में कतार से कतार तीन सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की मध्य की दूरी जो है बीस सेंटीमीटर की दूरी रखनी चाहिए, क्योंकि ठंड के मौसम में पौध बढ़वार कम होती है। और पौधरोपण के तुरंत बाद खेत में हल्की सिंचाई करना अनिवार्य होता है, ताकि पौधे अच्छी तरह से मतलब बढ़ सकें। और भूमि में नमी के स्तर और मौसम के अनुसार आठ से दस दिन के अंतराल पर हल्की सिंचाई करते रहना चाहिए इसमें। अब इसमें निराई गुड़ाई की अगर बात करें तो फसल को खरपतवार प्रकोप से बचाने के लिए खेत में दो से तीन बार हाथ की मदद से निराई गुड़ाई करना चाहिए। खेत में खाली स्थानों में पौध रोपण का कार्य भी रोपण के दस से पंद्रह दिन के अंदर कर लेना चाहिए। अगर इसकी फसल की कटाई की बात करें तो फसल जो है चिया की फसल तैयार होने में लगभग नब्बे से एक सौ बीस दिन लगते हैं।
और पौधरोपण के 40 से 50 दिन के अंदर फसल में जो है फूल आना प्रारंभ हो जाता है और फूल के 25 से 30 दिन में बीज पककर तैयार हो जाते हैं। फसल पकते समय पौधे और बालियाँ पीली पड़ने लगती हैं। पकने पर फसल की कटाई गाही कर दानों की साफ साफ सफाई कर उन्हें सुखाकर बाज़ार में बेच दिया जाता है, या फिर जो है बेहतर बाज़ार भाव के लिए हम उसको स्टोर भी कर सकते हैं, भंडारित भी कर सकते हैं। तो अगर इसकी बात करें इसमें फसल की उपज और लाभ की, तो इसमें जो है प्रति एकड़ चिया की फसल से पाँच कुंटल से सात कुंटल तक हमें उपज प्राप्त होती है। और जिसका अगर हम इसमें खर्चे की बात करें और किस रेट में ये बिकेगा, आपका बिक सकता है, क्या रेट रहता है उसकी बात करें तो तो इसमें खर्चे की बात करें तो बीज जो है इसमें पाँच किलो, चार से पाँच किलो प्रति एकड़ बीज पड़ेगा, जो कि बाज़ार भाव लगभग इसका ऐसे ही रहता है, चार सौ से सात सौ रुपये प्रति किलो तक इसका बाज़ार भाव रहता है। और इसके अलावा जैविक खाद या अन्य खर्चे जो हैं भी आप डाल सकते हैं। तो इसमें आप टोटल जो खर्चा है लगभग बीस से पच्चीस हज़ार रुपये का हो सकता है आपका। और आय की बात करें तो अगर हम इसमें 500 के जी बीज अगर आपको मिलता है तो एक सौ पचास रुपये प्रति किलो के हिसाब से ये बिक जाता है। कभी-कभी इससे रेट ज़्यादा भी मिल जाएगा आपको, दो सौ रुपये किलो तक भी रेट मिल जाएगा। तो इसकी खेती से देखा जाए तो अच्छा खासा मुनाफा आपको मिल जाएगा। बाकी बीज के लिए आप हमारे इसमें डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएगा, उस पर संपर्क कर सकते हैं। बाकी आप इस वीडियो में देख रहे हैं ये सारे चिया का, चिया की फसल है, पूरा चिया का खेत है ये। किस तरह से ये अभी मैच्योर अवस्था में फसल है। और किसान भाइयों, आपको एक जानकारी देना चाहता हूँ कि कोई भी अगर खेती आप लोग कर रहे हैं तो आप किसी कृषि विशेषज्ञ से सलाह ज़रूर लें, क्योंकि यहाँ पर जो वीडियो मैंने बनाई हुई है वो कुछ सोर्सेज से लेके जानकारी लेके बनाई गई है। और फसल लगाने से पहले आप मार्केट ज़रूर देखें कि इसको कहाँ पर बेचेंगे। तो बेचने के लिए आप नियर बाय जो भी आपकी मार्केट है वहाँ पर इसके संपर्क कर लें पहले, इसके बाद इस फसल को करें। आज का वीडियो कंप्लीट हुआ किसान भाइयों। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और कोई सजेशन देना चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर करें। किस कोई वीडियो पे कोई वीडियो औषधीय फसल बारे में बनवाना चाहते हैं तो कमेंट करके बताएं हमें। और आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार किसान भाई।